बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। I am a maths teacher for class third in Latif Niazi Memorial High School. Uh, so students, we are going to study in Countdown Book 3, exercise 7th A. यहाँ पर देखें स्टूडेंट्स, आज हम जो स्टडी करेंगे हमारी एक्सरसाइज सेवेंथ ए ज्योमेट्रिकल इस एक्सरसाइज है, पेज नंबर वन नाइन्टी टू पर exercise seventh A. Exercise seventh A से पहले हमने आप, आपको पॉइंट, लाइन, लाइन सेगमेंट और रे इनकी तमाम की डेफिनेशंस वो आपको व्हाट्सएप के थ्रू मिल जाएंगी। ये हमने आपको क्लास में डिटेल में ये समझा दी थी, लेकिन हमारा कुछ वर्क रह गया था, तो आज हम एक्सरसाइज सेवेंथ ए को कंप्लीट करते हैं। यहाँ पर हमारे पास फर्स्ट जो क्वेश्चन है वो है फिल इन the blanks. तो फिल इन the blanks में जो हमारी जो फर्स्ट ब्लैंक है वो क्या है, ए है हमारा a line segment has dash end points, यानी कि लाइन सेगमेंट के डैश एंड पॉइंट्स होते हैं। सो स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था कि जो हमारे पास जो लाइन होती है, लाइन बोथ साइड होती है, उसकी कोई मतलब कि वो नहीं होती, किसी तरफ भी इस तरफ से भी बढ़ सकती है और इस तरफ से भी बढ़ सकती है, नो एंड पॉइंट होता है लाइन का। और उस लाइन में से अगर हम एक ख़ास मेजरमेंट का कुछ हिस्सा निकाल कर अलग कर लें, या सपोज़ हमने एक फोर सेंटीमीटर की एक लाइन को हमने निकाल लिया और उसको हमने नाम दे दिया ए और बी का, तो यानी कि ये हमारा कहलाएगा लाइन सेगमेंट। सपोज़ हमने ये फोर सेंटीमीटर का कुछ पार्ट लाइन में से, क्योंकि लाइन की कोई मेजरमेंट नहीं है, दोनों तरफ ये एरो के साइन है, लाइन इस तरफ भी बढ़ती है और इस बोथ साइड, तो उस लाइन में से कुछ पार्ट जो अगर हम निकाल लें एक ख़ास मेजरमेंट का, तो वो चीज़ कहलाती है हमारी लाइन सेगमेंट। और उस लाइन सेगमेंट के टू एंड्स पॉइंट होते हैं, ए और ये बी। तो अब हम अपनी ब्लैंक में क्या लिखेंगे, line segment has dash end point, यानी कि टू एंड पॉइंट, यहाँ पर हम लिखेंगे टू। अब इसी तरह यहाँ पर है a point is shown as a, यानी कि ये जो पॉइंट होता है हम किसी भी चीज़ की लोकेशन को शो आउट करने के लिए, शो करने के लिए पॉइंट करते हैं। जैसे हम एक स्क्वायर बनाते हैं, स्क्वायर में अगर हम और स्क्वायर को शो करने के लिए पॉइंट ए पॉइंट बी का नाम देते हैं, तो ये पॉइंट जो है ये किस चीज़ को शो करता है, ये शो करता है हमारी लोकेशन को। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, a point is shown as location. इसी तरह हमारी जो थर्ड ब्लैंक है वो क्या है, a line which extend infinitely in one direction is known as, यानी कि वो लाइन जो एक ख़ास डायरेक्शन में आगे की तरफ बढ़ती जाए वो क्या कहलाती है? वो लाइन कहलाती है हमारी रे। और रे कैसी होती है? यानी कि फर्स्ट जो है हमारी एक ही डायरेक्शन में रे जाती है और आगे की तरफ बढ़ती जाती है और और उसके एक पॉइंट पर सिर्फ ये एरो होता है और वन पॉइंट यहाँ से शुरू होकर वो आगे की तरफ बढ़ती जाए, वो लाइन जो हमारी वो क्या कहलाती है? रे। तो a line which extend infinitely in one direction, वो लाइन जो एक ही डायरेक्शन में मज़ीद आगे की तरफ बढ़ती जाए वो कहलाएगी हमारी रे। तो ब्लैंक में हम क्या लिखेंगे? रे। अब यहाँ पर क्या है? D, a square has dash sides and dash corner, यानी कि स्क्वायर के हमारे डैश साइड और डैश कॉर्नर्स होते हैं। तो स्क्वायर बेटा आपको पता है, यहाँ पर ही मैं आपको शो कर दूँ, स्क्वायर हमने ये हमारा हो गया स्क्वायर। अब स्क्वायर के आप देखें कितनी साइड्स हैं आपकी, one two three four, four sides हैं और इसके कितने कॉर्नर्स हैं? वन टू थ्री फोर, यानी कि जो square has four sides, square has four sides and four corner. इसी तरह यहाँ पर a triangle has dash sides and dash corners, यानी कि ट्रायंगल के भी dash sides and dash corners होते हैं। तो ट्रायंगल हमारा कैसा होता है आपको ये भी बता चुके हैं क्लास में। ट्रायंगल, ये ट्रायंगल इस तरह का होता है। ट्रायंगल के कितनी साइड्स होंगी? वन टू थ्री, और ट्रायंगल के कॉर्नर्स कितने होते हैं? वन टू थ्री, यानी कि a triangle has three sides and three corners, right. अब इसी का क्वेश्चन नंबर जो टू है वो क्या है हमारे पास? State whether the following are true और फॉल्स, यानी कि हमें यहाँ पर फाइव स्टेटमेंट्स दी गई हैं। हम पहले उनको पढ़ेंगे और देखेंगे कि हमारी कौन सी स्टेटमेंट रॉन्ग है और कौन सी स्टेटमेंट राइट है। तो यहाँ पर है a parallelogram is a four sided shape, जो पैरेललोग्राम है फोर साइडेड शेप होती है। पैरेललोग्राम ये मैं आपको अभी बुक में दिखा देती हूँ। यहाँ पर देखें स्टूडेंट्स पेज नंबर 189 पर हमारे पास पैरेललोग्राम की फिगर बनी हुई है। ये देखें इस तरीके से, यानी कि पैरेललोग्राम की भी ये स्क्वायर नहीं कह सकते हम इसको, ये पैरेललोग्राम है क्योंकि इनकी अपोजिट साइड जो होती हैं वो पैरेलल होती हैं, लेकिन not square. हम इसको स्क्वायर या रेक्टेंगल नहीं कह सकते, ये पैरेललोग्राम है और इसकी फोर साइड्स होती हैं, यानी कि ये जो स्टेटमेंट है ये हमारी राइट है। यहाँ पर देखें students, a parallelogram is a four sided shape, parallelogram is four sided shape है, ये स्टेटमेंट हमारी राइट है तो हमने यहाँ पर ट्रू लिख दिया है। अब इसी तरह बी वाली स्टेटमेंट क्या है? The opposite sides of rectangle are equal, rectangle की जो अपोजिट साइड्स होती हैं वो इक्वल होती हैं, तो इसको भी चेक कर लेते हैं हम।
यहाँ पर देखें स्टूडेंट पेज नंबर 189 पर हमारे पास I am a rectangle I have four sides. यहाँ पर देखें हमारे पास जो रेक्टेंगल बना है, इनकी जो अपोजिट साइड्स हैं, ये देखें जो अपोजिट साइड्स हैं वो इक्वल होती हैं, सेम एक जैसी होती हैं। तो ये वाली स्टेटमेंट भी हमारी राइट है क्योंकि रेक्टेंगल की अपोजिट साइड्स इक्वल हैं। यहाँ पर देखें स्टूडेंट्स ये वाली the opposite sides of rectangle are equal, ये स्टेटमेंट भी हमारी आ, सही है, तो इसमें भी हमने ट्रू लिख दिया है। अब हमारी जो थर्ड स्टेटमेंट है वो क्या है, in a square the length is double the width, यानी कि जो स्क्वायर शेप होती है, यहाँ पर देखें स्क्वायर शेप मैंने ऊपर भी बनाकर दिखाई थी, स्क्वायर शेप में जो लेंथ होती है स्क्वायर शेप की वो विड्थ यानी कि चौड़ाई से डबल होती है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है क्योंकि हमारी जो स्क्वायर की जो होती है फोर साइड्स इक्वल होती है, ना उसकी लेंथ बड़ी होती है ना चौड़ाई डबल होती है। स्क्वायर की जो फोर साइड्स इक्वल होती हैं, इसलिए ये वाली स्टेटमेंट्स हमारी रॉन्ग होगी, इसलिए हमने यहाँ पर फॉल्स लिख दिया है। अब इसी की हमारी फोर्थ स्टेटमेंट है, a rhombus is a five sided shape. जो रोम्बस है फाइव साइडेड शेप है, इसको भी हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पर देखें स्टूडेंट पेज नंबर 189 पर ही रोम्बस शेप बनी हुई है। I am a rhombus, I am a called diamond, I have four sides and four corners. यहाँ पर देखें रोम्बस की शेप बनी हुई है और इसकी कितनी साइड्स हैं, वन टू थ्री फोर, यानी कि हमारे जो स्टेटमेंट्स में कहा गया है कि रोम्बस की फाइव साइड्स होती हैं तो वो रॉन्ग है ये वाली स्टेटमेंट। मैंने आपको ये रोम्बस की फिगर दिखा दी, आपकी बुक पेज नंबर 189 पर बनी हुई है। हमारी ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। Rhombus is the five sided shape, rhombus की फाइव साइडेड नहीं होती हैं, फोर साइड होती हैं, इसलिए ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, इसलिए हमने यहाँ पर फॉल्स लिख दिया। अब हमारे पास जो लास्ट स्टेटमेंट है वो है the two end point of a line segment are fixed, यानी कि जो लाइन सेगमेंट के जो टू एंड पॉइंट होते हैं वो फिक्स होते हैं। या यस, क्योंकि हमें हमें जो मेजरमेंट दी जाती है हम उस मेजरमेंट की लाइन सेगमेंट ड्रॉ करते हैं, चाहे वो टू सेंटीमीटर हो चाहे थ्री सेंटीमीटर हो, इसके लिए जो एंड पॉइंट होते हैं वो उसके फिक्स होते हैं, वो अपनी मर्ज़ी से नहीं बढ़ सकते हैं, हम अपनी ख़ास मेजरमेंट की लाइन सेगमेंट ड्रॉ करते हैं, इसलिए ये स्टेटमेंट हमारी राइट है, हमने यहाँ पर ट्रू लिख दिया है। अब आ जाए हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री पर। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा select the correct answer from the given option, यानी कि सिलेक्ट करना है, हमने फोर आंसर दिए गए हैं और हमने राइट आंसर को सिलेक्ट करना है। अ ट्रायंगल फर्स्ट है हमारे पास, अ ट्रायंगल हैज़, यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन, ट्रायंगल क्या है हमारे पास, और ट्रायंगल क्या आपको पता है कि कितने कॉर्नर्स होते हैं, वन टू थ्री।
वन टू थ्री तो a triangle has three corners तो हमारे पास हमारा जो आंसर है वो कौन सा ऑप्शन के साथ मैच कर रहा है? थर्ड वाले। तो हमने थर्ड वाले ऑप्शन पर टिक लगा दी है। Two corners four corner three corners five corners और हमें पता है कि ट्रायंगल्स के थ्री कॉर्नर्स होते हैं। अच्छा अब यहाँ पर क्या है? A line is made by जो लाइन जो होती है वो क्या बनाती है? वन पॉइंट एक पॉइंट होता है। लाइन के टू पॉइंट्स होते हैं। Infinite number of points infinite number यानी कि फिनिट यानी कि अनलिमिटेड पॉइंट्स होते हैं लाइन के लाइन की कोई मेजरमेंट नहीं होती और यहाँ पर है थ्री पॉइंट्स हमारे पास जो सेकंड वाला ऑप्शन है वो हमारा राइट है, हमने उसके ऊपर टिक लगा दिया। अब यहाँ पर देखें हमें, यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ की गई है और उस वहाँ पर एक पॉइंट पर ए और सेकंड पॉइंट है हमारा B the given figure is the यानी कि ये जो लाइन ड्रॉ की गई है या ये वाली जो फिगर है वो किस चीज़ को शो करती है? लाइन सेगमेंट को पॉइंट को रे को या लाइन को। और हमें पता है कि ये वाला जो लाइन है वो लाइन सेगमेंट को शो करती है क्योंकि लाइन सेगमेंट के टू एंड पॉइंट्स होते हैं और यहाँ पर भी लाइन सेगमेंट है। क्योंकि पॉइंट जो शो करता है लोकेशन को, रे वन साइड को शो करता है, लाइन की कोई मेजरमेंट नहीं होती, इसलिए ये वाली जो फिगर है वो लाइन सेगमेंट को शो कर रही है, इसलिए हमने लाइन सेगमेंट पर टिक लगा दिया है। यहाँ पर देखें students, a point has depth width length none of this, यानी कि जो पॉइंट है आपको पर पॉइंट सिंपल पॉइंट होते हैं, ना उसकी कोई लेंथ होती है, ना चौड़ाई होती है, ना ना डेप्थ होता है। तो नन ऑफ दिस यानी कि इनमें से कुछ भी नहीं। तो सही है हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ दिस, यानी कि लाइन की कुछ भी ना कोई उसका लेंथ होती है ना उसका विड्थ होता है। तो अब ये हमारे पास जो फोर्थ वाला ऑप्शन है ये हमारा सही है, इसके ऊपर हमने टिक लगा दिया। अब यहाँ पर हमारा जो लास्ट ऑप्शन है E, a pentagon has, pentagon has three sides, four sides, five side and six sides. तो हम इसको भी चेक कर लेते हैं पेंटागोन शेप को। यहाँ पर देखें स्टूडेंट्स पेज नंबर 190 पर, पेज नंबर 190 पर हमारे पास पेंटागोन शेप बनी हुई है। I have more sides than a pentagon. ये देखें पेंटागोन शेप बनी हुई है हमारे पास और इसके कितनी साइड्स हैं यहाँ पर लिखा हुआ है I have six sides and six corner, one two three four five six, six sides हैं और सिक्स ही कॉर्नर्स हैं, one two three four five six. अब हम देखते हैं कि हमारा जो आंसर है six sides and six corner ये कौन सा ऑप्शन के साथ मैच करता है।
यहाँ पर देखें students, a pentagon has three sides, five sides, four sides and six sides. और अभी हमने चेक किया है हमारा जो पेंटागोन है उसकी सिक्स साइड्स होती हैं, यानी कि हमारा जो आंसर है वो हमारे फोर्थ वाले ऑप्शन के साथ मैच कर रहा है, तो हमने फोर्थ वाले ऑप्शन पर टिक लगा दिया है। तो सो स्टूडेंट्स, हमारी एक्सरसाइज 7A का question number 1, question number 2 and question number 3 complete solve हो गए हैं। अब इसी तरह यहाँ पर देखें क्वेश्चन नंबर 4 है measure and write length of each line segment. यहाँ पर जो लाइन सेगमेंट दी गई है इनको आपने मेजरमेंट करना है। मेजरमेंट हम किस तरीके से करेंगे, यहाँ पर देखें स्टूडेंट्स, हमारे पास जो ये स्केल है, स्केल में एक तरफ से सेंटीमीटर वाली लाइन से और एक तरफ हमारे पास यहाँ पर ये इंच में है। तो हम क्या करेंगे, हम अपनी सेंटीमीटर वाली लाइंस की तरफ देखेंगे। सेंटीमीटर यानी कि ज़ीरो सेंटीमीटर से मेजरमेंट करना शुरू करेंगे। हम इस ज़ीरो सेंटीमीटर को इस ए पॉइंट पर रखेंगे और यहाँ पर इसको यूँ स्केल यूँ सीधा। अब आप यहाँ पर चेक करें कि ज़ीरो सेंटीमीटर और ये हमारे पास ये जो लाइन की मेजरमेंट आ रही है वो आ रही है 2 सेंटीमीटर। ज़ीरो सेंटीमीटर पर ए पॉइंट पर ज़ीरो सेंटीमीटर और बी पॉइंट पर चेक किया तो 2 नंबर आ रहा है, यानी कि जो हमारी, अ, अ, जो मेजरमेंट है वो ए और बी की वो आ रही है हमारी 2 सेंटीमीटर। तो हम यहाँ पर 2 सेंटीमीटर लिख देंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे 2 सेंटीमीटर। इसी तरह हम अपना बी वाला जो क्वेश्चन है इसको सॉल्व करें। यहाँ पर भी पी पॉइंट पर हम ज़ीरो सेंटीमीटर और यहाँ पर अब हम यहाँ पर देखें अगर तो हमारा यहाँ पर 5 सेंटीमीटर आ रहा है, 5 सेंटीमीटर की मेजरमेंट आ रही है। ज़ीरो सेंटीमीटर से शुरू करेंगे तो हमारा जो पी क्यू है वो क्या है हमारा 5 सेंटीमीटर। सो स्टूडेंट, इसी तरह आप अपना ये सी ओ डी को कंप्लीट कर लीजिएगा। आपका ये ज्योमेट्री वर्क क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट हो चुका है। आप इसकी कंप्लीट तैयारी कीजिएगा। आपका, अ, एक्सरसाइज 7A के क्वेश्चन नंबर 4 तक का वर्क हो चुका है। ये आप इसका सी ओ डी आप खुद मेजरमेंट कीजिएगा और इसको कंप्लीट कीजिएगा। और ये वाला वर्क आप बुक में कंप्लीट, बुक वर्क कंप्लीट करवा के आप स्कूल में चेक करवा लीजिएगा। So thanks you students.